गुण बॉर्निंग डे श्टुडेंट्स यूपी वोर्ड मादमेशिक्षा परिक्षद की तरब से कक्षा दसमी और वार्मी के छात्रों के लिए बहुती बड़ी सुचना जारी की जा चुकी है अगर आप इस बार 2023 की यूपी वोर्ड परिक्षद देने वाले हैं तो आपके लिए ख़वर काफी महत्पूर हैं अर्दवार्शिक परिक्षद में समलेत सभी मिद्वारों के लिए बड़ी ख़वर निकल कर आ रही है जिससे आप सुनकर बहुत चौंक जाएंगे अगर आप सोच रहें कि यह ऐसी ख़वर क्या है जिसके तहट बिध्यारतियों को परिक्षद देने से भी बंचित रहना पड़ सकता है तो अभ्यरतियों के लिए बताया जाता है कि उत्ताफ प्रदेश माद्मिक शिक्षद की तरब से बड़ी जानकारी मिली है इस रिपोर्ट के अनुसार अभ्यरतियों को परिक्षद में नहीं बैठने दिया जाएगा यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन जरूर दबाईए जिससे आने वाली सभी वीडियों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो चैनल परिक्षद की तरफ से यूपी वोर्ड परिक्षद में सम्मिलत होने जा रहे उन तमाम अभ्यरतियों के लिए बहुत बड़ी ख़बर है बता दें पंजी करन का कारिये नवंबर महा में पूरा हो चुका है और इसी दोरान हाई स्कूल एंट्रमीडियर के लगभग अठावन लाग से अधिक छात्रों ने पंजी करन कराया है यूपी बोर्ड कक्षा दशमी और बार्मी बारसिक परिक्षा में सम्मिलत होने जा रहे सभी चात्रों के लिए बड़ी ख़बर है जिसकी बज़े से आप परिक्षा में सम्मिलत नहीं हो पाएंगे इपी बोर्ट चात्रों के लिए अपडेट यहां पर अगर आप पेपर में समलित होने जा रहे हैं तो सभी प्रमापत्रों का वेरिफिकेशन कराना आपके लिए आभश्यक होगा पहले जो सभी अभ्यरती कक्षा 10 की परिक्षा में समलित होते थे उन सभी अभ्यरतियों के लिए कक्षा 9 का रेजिट्रेशन करवाना पड़ता था ऐसे में कक्षा 12 के परिक्षा में समलित होने के लिए वेरिफिकेशन करना पड़ता था लेकिन अब की बार ऐसा हुआ है कि कक्षा दस्मी तथा बार्मी बोर्ड परिक्षा में शमलित होने वाले सभी अभरतियों के लिए सभी प्रमार पत्रों का सत्यापन होना बहुत जरूरी है सभी मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार कक्षा दस्मी और बार्मी की बार्शिक परिक्षाओं का आयूजन फरवरी या मार्च महा में संभव है जानकानिया निकल कर आ रही है यह एक्जाम 15 फरवरी से सुरू हो सकता है क्योंकि उत्तप्रदेश मादमेशिक्षा परशाद की तरफ से अभी हाल ही में मीटिंग हुई है जैसे कि फैसला लिया गया है कि 15 या 16 फरवरी से यूपी बोर्ड परिक्षाओं पर फैसला हो सकता है आप सब यह भीरतियों के लिए जरूरी है कि जितने भी परिक्षाओं में समलित हुए हैं उनके परमार पत्रों का वेरिफिकेशन कराना होगा आप सब यह भीरतियों को बता दिया जाता है कि आपकी जरूरी परमार पत्रों में एक समान होनी चाहिए अलग अलग डेटर बर्थ नहीं होनी चाहिए एक छोड़ी सी गलती आपके लिए परिसानी का कारण बन सकती है आधरकार परमार पत्र जैसे जाते परमार पत्र मुल्नेबास परमार पत्र अंक परमार पत्र सभी में जनमत थी एक जैसी होनी चाहिए अन्यता आपको परिछा देने से बंचेत किया जा सकता है इसी प्रकार की अन्य वीडियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें करें सक्राइब करें सक्राइब करें झाल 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 झाल